दोस्तों बिल्कुल सही जगह पे आए हैं आप लोग। आज हम लोग 40 से 50 लोगों के लिए ये ढाबे वाली रेस्टोरेंट वाली matar paneer बनाने वाले हैं। एकदम सही मापदंड बताऊंगा। अगर आपके घर में छोटा मोटा फंक्शन है तो आप ज़रूर इसे फॉलो करके और इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि मैंने भी इसे मेरे घर में छोटा सा एक फंक्शन था तो उसी के लिए बनाया था। तो सबसे पहले आपको एक बड़ी सी कढ़ाई ले लेनी है, लगभग 7-8 लीटर वाली कढ़ाई है, और इसमें आपको लगभग 30 ml oil add करना है, ठीक है। ये 1 किलो प्याज है जिसे स्लाइस में रफली आपको कट कर लेना है। अब 1 किलो प्याज डाल दिए हमने इसमें, और उतना ही आपको इसमें ये टमाटर डालने हैं। मेक श्योर कि टमाटर थोड़े लाल होने चाहिए और इसे भी आपको स्लाइस में कट कर देना है, खट्टे नहीं होने चाहिए टमाटर। तो ये भी 1 किलो डाला है मैंने। 50 ग्राम मैंने लहसुन और 25 ग्राम मैंने अदरक डाल दिया है, ठीक है। अब हम इसमें डालेंगे 15 छोटी इलायची, हरी वाली जो इलायची आती है ना वो, और 2 बड़ी इलायची जो काली इलायची रहती है ना बड़ी वाली वो। अब हमने इसमें डाल दी है सूखी लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च है ये, तीखी स्पाइसी नहीं होती है, तो लगभग मैंने 50 ग्राम डाली है। 2 बड़े चम्मच आपको इसमें नमक ऐड कर देना है, या स्वाद अनुसार नमक आप अभी ही ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब इसे आपको पानी भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं डालना है, फ्लेम आपको हाई रखना है और इसे लगभग 5 से 7 मिनट पकाना है, या टमाटर गल जाए इतना आपको पकाना है। और फिर आपको इसे पूरी तरह ठंडा करना है, गर्म बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, और फिर मिक्सर जार में पीस लेना है, सिंपल। फिर से मैंने सेम कढ़ाई ली है और 2 चम्मच की जितना फिर से ऑयल डालना है। ये है 2 किलो मटर, ये फ्रीजर मटर है जो फ्रिज में हम लोग बर्फ़ जमा के रखे हैं वो वाले, फ्रेश मटर नहीं है। 2 किलो मटर हैं ये, इन्हें हम थोड़ा भूनेंगे, मतलब सिंपली आपको 5 से 7 मिनट तक इसे भून लेना है। ज़रूरी बात इसमें क्या है, जब 5 से 7 मिनट हो जाएगा तो इसमें नीचे ना थोड़ा पानी आ जाएगा। अभी आपको देखिए, देखिए पानी गिर रहा है ना, उठाएंगे ना तो पानी गिरेगा, वो पानी आपको सब्जी में यूज़ नहीं करना है। ये देखिए निकल रहा है ना पानी, ये तो ये पानी आपको फेंक देना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी आप मटर छान लीजिएगा, देखिए गिरेगा पानी, ये दिख रहा है, है ना। तो ये पानी आपको यूज़ नहीं करना, बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना, वरना सब्जी ख़राब हो जाएगी, इसमें थोड़ी सी मतलब अजीब सी स्मेल रहती है, ठीक है। और ये हमने पीस लिया है। कलर देखिए कश्मीरी लाल मिर्च की वजह से कितना बेहतरीन आया है, लेकिन अभी हम और कलर का इस्तेमाल करेंगे, ये सत्य है, ठीक है। अब लगभग 100 ml के जितना मैंने ऑयल लिया है और लगभग 4 बड़े चम्मच मैंने लाल मिर्च डाला है। लाल मिर्च आपको अभी ही डालना है ऑयल में, इससे जो इसका कलर है निखर के आता है, है ना। और हाई फ्लेम ही है अभी, और थोड़ा सा मिला लेंगे ताकि कलर और ऊपर निखर के आ जाए, ऐसे करना है, ठीक है। फिर इसमें हम डाल देंगे वो पेस्ट जो हमने बनाया था, प्याज टमाटर वगैरह वगैरह ये सब का, ये सारा पेस्ट आपको इसमें डाल देना है। और ये कढ़ाई में थोड़ा और पानी ऐड करेंगे और अच्छी तरह से मिला के, ताकि मसाले सारे जो हैं इसमें आ जाए। देखिए कलर कितना अच्छा ऊपर आया, देख रहे हैं।
तो अब हम इन सारी चीज़ों को एक साथ मिला लेंगे और बहुत बढ़िया ऊपर कलर आया, मेरे को तो अभी देख के मुंह में पानी आ गया, ठीक है। अब क्या करना है, अच्छी तरह पहले आपको इसे मिलाना है। इसमें कलर ऐड करेंगे, थोड़ा और रंग ऐड करना है आपको। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर इतना कलर इनफ है तो आप रहने दीजिए और मन है तो डाल लीजिए। अब लगभग 1 लीटर मैंने इसमें पानी ऐड किया है। पानी कम ज़्यादा आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है अब थिकनेस के हिसाब से। तो 1 लीटर मैंने पानी ऐड किया है और ये अच्छी तरह, ये देख रहे हैं, ये उबलने लगा है, अच्छी तरह उबलने लगा है, ठीक है। इसको उबालना ज़रूरी है, लगभग 2 से 3 मिनट आपको इसे उबालना है। फिर जाके इसमें आपको ये मटर जो हमने फ्राई किए थे 5 से 7 मिनट तक, बट वो जो पानी नीचे का होगा वो आपको नहीं डालना है, मैंने पहले भी बोला है, ठीक है। अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला पाउडर, ये भी लगभग 4 बड़े चम्मच गरम मसाला है, ये आप इसमें डाल दीजिए। और इसमें आपको मसाले के तौर पे कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। अच्छी तरह आपको मिलाते हुए पकाना है जब तक कि मटर जो है पूरी तरह पक नहीं जाता। लगभग 5 से 7 मिनट पकाना है। याद रखिएगा आपको अभी ही मटर को अच्छी तरह पका लेना है, पनीर डालने के बाद नहीं पकाना है, ठीक है। 1.5 kilo paneer, pieces medium size के, चॉइस आपकी है, कम ज़्यादा बड़े कर लीजिएगा। ये 1.5 किलो पनीर है, मैंने फ्राई नहीं किया है, आप चाहें तो फ्राई करके भी डाल लीजिएगा, बट ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है, मुझे फ्राई किया हुआ पर्सनली पसंद नहीं है। ये घर वाली मलाई है, दूध में से जो निकाल के रखती है ना गृहणियाँ, वही मलाई 4 से 5 चम्मच आप डाल दीजिएगा, नहीं है तो मत डालना, ठीक है। मलाई डालने के बाद हम मिलाते हुए इसे पकाएंगे लगभग 2 से 3 मिनट तक। अब इसे आपको कुछ ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मटर पहले से पक चुका है और पनीर तो पका पकाया ही आता है। कसूरी मेथी, सूखी कसूरी मेथी 2 बड़े चम्मच आपको डालना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, ये डालना ही पड़ेगा अगर आपको वाह वाह ही लूटनी है तो, ठीक है। ये डालने के बाद अच्छी तरह मिला लीजिएगा, पकाने की ज़रूरत नहीं है, 1 मिनट पका लीजिएगा। हरा धनिया डाल देंगे और बस हमारी सब्जी बनके तैयार है। और हाँ, अगर आपको लगे कि नमक कम है तो थोड़ा नमक डाल लीजिएगा, क्योंकि हमने ग्रेवी में पहले नमक डाली थी तो मुझे नहीं लगता कि अभी नमक मैंने टेस्ट करके देखा है, नमक इनफ है, मतलब ठीक है इनफ नमक। अगर आपको लगे तो आप डाल लीजिएगा। सब्जी बनके तैयार है, 50 लोगों को आप इसे ठुसवा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उम्मीद करता हूँ रेसिपी अच्छी लगी है। कल फिर मिलूंगा मैं 12:20 पे। Thank you so much for watching.